नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त सौरभ आज फिर एक नए वीडियो के साथ आपके सामने आया हूँ। आज हमारा विषय है पानी। पानी हमें किस प्रकार पीना चाहिए, पानी हमें कितना पीना चाहिए और पानी गर्म पीना चाहिए या ठंडा पीना चाहिए, आज हम ये जानेंगे। किस पानी से हमें नहाना है, कौन से पानी से नहाने से हमें क्या फ़ायदा होता है, इसके बारे में भी हम आज जानेंगे। जैसा कि आप सबको मालूम है, पानी या तो गर्म होगा या तो ठंडा होगा, ठीक है। ये दो तरह के पानी हम मोस्टली यूज़ करते हैं। अब गर्म पानी पीने से हमें क्या फ़ायदा हो सकता है, आइए उसके ऊपर कुछ हम बात करें। जैसे गर्म पानी पीने से हमारा स्टेमिना बढ़ता है, ठीक है, खून का बहाव बढ़ता है, कब्ज़ दूर होती है, वज़न कम होता है और शरीर में कोई दर्द हो तो भी कम हो जाता है। जैसे अगर हमें जुकाम हो गया हो तो हमें गर्म पानी का सेवन करना चाहिए, तो हमारा जुकाम ठीक हो सकता है। हमें अगर पेट में गैस बन गया हो, पेट फूल गया हो, तो भी हमें गर्म पानी का सेवन करना चाहिए, इससे हमारा पेट फूलना या गैस कम हो जाता है। अगर हमें जुलाब चालू हो गया हो, लूज मोशन हो रही हो, तो भी हमें गर्म पानी का सेवन करना चाहिए, इससे हमारा स्टेमिना बढ़ा रहेगा और हमें लूज मोशन में कोई तकलीफ़ नहीं होगी और हमारा लूज मोशन भी बंद होगा। अगर आपको बुखार हो गया हो तो भी आप गर्म पानी का सेवन कीजिए। गर्म पानी का सेवन करने से बुखार नॉर्मल हो जाता है, टेम्परेचर कम हो जाती है। अगर आपको खाने में मन नहीं लग रहा है, जिसको हम बोलते हैं अरुचि, तो भी आप गर्म पानी का सेवन कर सकते हैं, क्योंकि वो आपको डाइजेशन पार्ट इंप्रूव करता है और आपका भूख बढ़ाएगा। तो गर्म पानी अगर आप पीते हैं तो आपको अरुचि की समस्या नहीं होगी। एक और बीमारी है जिसको हम बोलते हैं संग्रहणी, जिसमें हमें बार बार संडास को जाना होता है या बाथरूम को जाना होता है। जैसे कि हमने कुछ खाया तो भी हम बाथरूम को जाएंगे, अगर हमें कुछ लग गई या कुछ हमने पानी भी पिया तो भी हमें टॉयलेट रूम में जाना पड़ता है। तो ये संग्रहणी के रोग है, इसका भी इलाज हम गर्म पानी से कर सकते हैं। अगर हम गर्म पानी पियेंगे तो हमें कभी भी संग्रहणी रोग नहीं होगा। उसके अलावा खांसी, खांसी आई, लोग कफ सिरप लेते हैं। सबसे अच्छी चीज़ हमारे घर पे अवेलेबल है गर्म पानी। गर्म पानी का सेवन कीजिए, खांसी में काफ़ी हद तक आराम होगा। तली हुई चीज़ें, अगर आपने जैसे कोई फ्राइड आइटम खा लिया तो भी आप ठंडा पानी बिल्कुल मत पीजिए। अगर ठंडा पानी आप पियेंगे तो भी आपको कफ हो सकता है, तो गर्म पानी पीजिए। जैसे आपने तेल की कोई वस्तु ली तो गर्म पानी का सेवन कीजिए, उससे आपको कोई भी नुकसान नहीं होगा, ठीक है। गर्म पानी से अगर आप नहाते हैं तो उससे कुछ नुकसान हो सकता है। जैसे गर्म पानी को अगर हम अपने सिर पे डालते हैं तो हमारे बालों को और हमारी आँखों को और हमारी दांतों को नुकसान पहुंचाता है। तो गर्म पानी कभी भी सिर पे हमें नहीं डालना चाहिए। गर्म पानी अगर आप सिर पे डालते हैं तो ये नुकसान आपको हंड्रेड परसेंट हो सकता है। बाल आपके झड़ने लगेंगे, आँख की रोशनी आपकी कम होने लगेगी, दांत आपके कमज़ोर होने लगेंगे और चेहरों के ऊपर कुछ आपके रिंकल्स भी आ सकते हैं।
तो गर्म पानी हमें कब यूज़ करना चाहिए और कैसे यूज़ करना चाहिए? जैसे गर्म पानी से अगर आपको नहाना है तो आप गले के नीचे गर्म पानी से नहाइए और सिर पे ठंडा पानी डालिए। इससे क्या होगा कि आपका शरीर ठीक होगा, स्वस्थ होगा, मजबूत होगा और ठंडे पानी से आपको बालों के रोग, आँखों के रोग और दांत के रोग नहीं होंगे। तो नहाने में गर्म पानी शरीर पे, ठंडा पानी सिर पे। अब ऋतु के हिसाब से भी हम पानी डिसाइड कर सकते हैं। जैसे ठंडी में हमें गर्म पानी से नहाना चाहिए, लेकिन रूल याद रखिए, सिर पे गर्म पानी बिल्कुल नहीं, और गर्मी में ठंडे पानी से। अगर हम युवा हैं तो हमें किस पानी से नहाना चाहिए, अगर हम बच्चे हैं तो हमें किस पानी से नहाना चाहिए, ये भी हम आज जान लेते हैं। जैसे छोटे बच्चे और जो 12 वर्ष तक हैं, इन सारे बच्चों को गर्म पानी से ही नहलाना चाहिए, उनके सिर पे भी और उधर भी। लेकिन 12 साल से बड़े और 60 साल से नीचे के लोगों को ठंडे पानी से नहाना चाहिए हमेशा। इससे उनका खून का बहाव बढ़ेगा और उनका शरीर एक्टिव रहेगा। जो 60 साल के ऊपर है उनको गर्म पानी से नहलाइए, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। उनकी आंखें ऑलरेडी कमज़ोर होती है, बाल उनके होते नहीं है या बहुत कम होते हैं, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है, गर्म पानी से नहलाइए। 60 साल में क्या होता है, जो हमारे शरीर में वात बढ़ जाता है तो हमें जॉइंट्स के दर्द होने लगते हैं, तो गर्म पानी जॉइंट्स के दर्द को कम करता है। ठीक है, तो कभी भी गर्म पानी हमें कब नहाना चाहिए ये आपको मालूम पड़ गया। अब आते हैं ठंडे पानी पे। ठंडे पानी पीने से भी कुछ फ़ायदे हैं। जहां हमने देखा है बहुत सारे वीडियो आपको मिल जाएंगे, गर्म पानी पीने से ये होता है, गर्म पानी पीने से वो होता है, लेकिन ठंडे पानी पीने से भी बहुत कुछ होता है। जिसको भी पित्त की प्रॉब्लम है, जैसे एसिडिटी हो गई, जलन हो रहा है, गैस बन रहा है, आपके पेट के अंदर दर्द हो रहा है, ये सब चीज़ें ठंडे पानी से दूर हो जाएगी। जैसे अगर आपको बेहोशी आ गई हो या किसी को बेहोश हो गए हो तो उसके मुंह पे थोड़े ठंडे पानी का छिड़काव कर दीजिए और थोड़ा ठंडा पानी पिला दीजिए, उसकी बेहोशी टूट जाएगी। ठीक है, उसके अलावा आपको विष, जो हम बोलते हैं फ्रूट पॉइजनिंग हो गया, उसमें भी आप चिल्ड वाटर का यूज़ कर सकते हैं, जिससे फूड पॉइजनिंग आपका कम हो जाएगा। ठीक है, इसके अलावा आपको भ्रम, जैसे कभी-कभी हम कंफ्यूज हो जाते हैं, तो ठंडे पानी का सेवन करने से हमारा कन्फ्यूजन दूर हो सकता है। श्वास में भी हम उसको ले सकते हैं। ठीक है, इस तरह से हम ठंडे पानी का यूज़ कर सकते हैं। तो कैसा लगा आपको ये मेरा वीडियो ज़रूर बताइए, और हाँ, नीचे सब्सक्रिप्शन का ऑप्शन है, प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। कुछ गलतियाँ होगी उसको दूर कीजिए, अपना कमेंट लिखना मत भूलिए। धन्यवाद, नमस्ते, फिर मिलेंगे अगले हफ्ते नए विषय के साथ। आपका दोस्त सौरभ।